हेलो, जय हिंद दोस्तों। आज से हम बिल्कुल शुरुआत करेंगे CTET क्लास की। बहुत सारे साथी जो छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती की तैयारी करना चाहते हैं लेकिन CGTET की परीक्षा फेल हो चुके हैं, उनके लिए स्पेशल क्लासेस। आज का फर्स्ट क्लास है बाल विकास और शिक्षण शास्त्र की। बिल्कुल वही टॉपिक हम लेकर चल रहे हैं दोस्तों, जो कि आपका एग्जाम में जिस जिस टॉपिक से प्रश्न बनता है। तो देर न करते हुए सीधे हम टॉपिक पर आते हैं। आज का हमारा पहला टॉपिक है प्रकृति और पोषण। ठीक है, प्रकृति और पोषण से जुड़े तथ्य को हम आज के इस टॉपिक में जानेंगे। अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेंगे दोस्तों, शेयर जरूर करेंगे। तो चलिए बिल्कुल देर न करते हुए हम सीधे वीडियो पर आते हैं। देखिए, प्रकृति और पोषण, ठीक है, प्रकृति और पोषण, इन दो चीजों का अलग-अलग मतलब होता है। प्रकृति क्या चीज है? तो प्रकृति बच्चे के वंशानुगत कारकों या जीन को संदर्भित करता है। ठीक है, प्रकृति क्या है? एक वंशानुगत कारण है या जीन, जिसे हम जेनेटिक भी बोलते हैं। ठीक है, अर्थात वंशानुक्रम पूर्व वंश से, अपने पिता से, अपने माँ से, अर्थात जो हमारे पीढ़ी दर पीढ़ी जो चीजें, एक बच्चे में आती है, ठीक है, वही क्या है आपका वंशानुगत या जीन को संदर्भित करता है। इसका तात्पर्य है, इसी को हम क्या बोलेंगे? प्रकृति। ठीक है, तो प्रकृति क्या है? वंशानुक्रम तथा जीन को संदर्भित करता है, जो न केवल बच्चे की शारीरिक उपस्थिति को परिभाषित करता है, बल्कि बच्चे के व्यक्तित्व लक्षणों के निर्माण में भी मदद करता है। ठीक है, प्रकृति क्या है दोस्तों? सिर्फ यह वंशानुगत कारक या जीन को ही संदर्भित करता है। देखिए ये क्या है, बच्चे की शारीरिक विकास कैसे होगा, उन, उनका जो रंग, उनकी जो बाल, उनकी नाक, उनकी आंख, उनकी बनावट कैसे होगी, ये चीजें किस पर निर्भर करती है? तो यह वंशानुक्रम या जीन पर निर्भर करता है। ठीक है, इसी को प्रकृति बोलते हैं। अर्थात यदि माता पिता, देखिए माता या पिता काला है दोस्तों, ठीक है, या सांवला है, तो उनके बेटे में भी क्या है, ये गुण आ जाता है, वह भी सांवला होने लगता है। या किसी माता या पिता के जैसे बाल घुंघरालू टाइप के होते हैं, ठीक है, मुड़ा हुआ होते हैं, तो उनके पिताजी हैं, उनके माताजी के बाल अगर ऐसे हैं तो बेटे में भी क्या है, उनके वही जो गुण है विद्यमान हो जाता है। ठीक है, नाक, आंख, कान, उनकी भी जो बनावट है दोस्तों आपका उसी के आधार पर होता है। तो यही क्या है आपका प्रकृति को संदर्भित करता है। ठीक है, शारीरिक लक्षण और व्यक्ति पर सबसे ज्यादा वंशानुक्रम का प्रभाव पड़ता है। ठीक है, सबसे ज्यादा एक बालक पर प्रभाव किसका पड़ता है? तो वंशानुक्रम का। ठीक है, वंशानुक्रम का सबसे ज्यादा प्रभाव बालक पर पड़ता है। उसके पिता कैसे थे, उसके माता कैसा था, कैसी थी, ठीक है, उसका प्रभाव, उसके नाक कान कद काठी बनावट, उन तमाम चीजों का जो प्रभाव है एक बच्चे में विद्यमान होता है। तो यही आपका प्रकृति है। ओके दोस्तों, समझ में आ रहा होगा। बात करें हम अनुवांशिकता की, ठीक है, अनुवांशिकता की यदि हम बात करें तो देखिए ये क्या होता है, तो माता पिता या पूर्वजों द्वारा गुणों का स्थानांतरण उनके बच्चे या आने वाली पीढ़ी में होता है। ठीक है, माता पिता या उनके जो गुणों का स्थानांतरण बच्चे या उनके आने वाली पीढ़ी में होता है, यही अनुवांशिकता कहता है। देखिए अब क्या है, प्रकृति वही एक अनुवांशिकता में जो जो चीजें एक बालक में आता है वो है प्रकृति की वजह से। ठीक है, प्रकृति क्या है, पिता की जैसी नेचर है, पिता का जैसा कद है, तो ये प्रकृति, यही आपका क्या है, इसी को ही वातावरण का नाम दिया गया, अनुवांशिकता का नाम दिया गया है। ठीक है दोस्तों, तो इसी क्रिया को अनुवांशिकता का नाम दिया गया है। अर्थात माता या पिता के जो गुण है बच्चे में स्थानांतरित होता है, बच्चे में आ जाता है, तो वही क्या है आपका अनुवांशिकता कहलाता है। ठीक है, अनुवांशिकता क्या है, एक स्थिर सामाजिक संरचना है। क्या है, तो अनुवांशिकता एक स्थिर सामाजिक संरचना है। ठीक है, यहां से भी क्वेश्चन बना हुआ है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी आप बिल्कुल याद रखेंगे। तो अनुवांशिकता क्या है, माता पिता के जो गुण है बच्चों में जब आने लगता है तो वही क्या है आपका अनुवांशिकता कहलाता है, और यही सब चीजें प्रकृति के अंतर्गत आता है। ठीक है दोस्तों, तो ये समझ में आ गया होगा। इसमें अगले बिंदु पर हम चलें तो देखिए इस पर एक और शब्द है, उसको भी समझिए, प्रकृति और पोषण से जुड़े। इसमें होता है जिन। तो जिन क्या है, माता पिता या पूर्वजों के, पूर्वजों के जो गुण है उसका स्थानांतरण जिसके कारण होता है उसे जिन कहते हैं। देखिए माता या पिता का गुण चाहे रंग हो, कद हो, आवाज हो, नाक कान आंख की बनावट हो, जिसकी वजह से स्थानांतरित होता है, अर्थात एक माता पिता से बेटा या बेटी में जिस गुण की वजह से स्थानांतरित होता है वही क्या कहलाता है, आपका जिन कहलाता है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में देखें तो प्रत्यागमन का सिद्धांत क्या है।
तो देखिए, प्रतिभाशाली माता-पिता के बच्चे सामान्य बुद्धि के हो सकते हैं, या सामान्य बुद्धि के जो बच्चे हैं, बालक हैं या माता-पिता है, ठीक है, प्रतिभाशाली माता-पिता के बच्चे सामान्य बुद्धि के हो सकते हैं, सामान्य बुद्धि के माता-पिता के जो बच्चे हैं प्रतिभाशाली हो सकते हैं। यही प्रत्यागमन का सिद्धांत कहलाता है। कैसे? मान लीजिए एक माता-पिता हैं, वे बहुत ही होशियार हैं। अगर हम मान लें कि वह डॉक्टर है या इंजीनियर है, लेकिन जब उनके बेटे बेटियां होती हैं तो वह पढ़ाई में बिल्कुल कमजोर होती है, ठीक है। उसी तरीके से किसी के पिताजी बिल्कुल पढ़े लिखे नहीं होते, पढ़ाई में एकदम क्या होते हैं, जीरो होते हैं, लेकिन उनका बेटा या बेटी जो है, जो है दोस्तों क्या होता है, पढ़ाई के क्षेत्र में बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही इंटेलिजेंट होता है। तो यही चीजें आपको किसके अंतर्गत आएगा, तो प्रत्यागमन का सिद्धांत के अंतर्गत आएगा, ठीक है। प्रत्यागमन का सिद्धांत समझ गए होंगे। उसके बाद देखिए क्या चीजें आती है, पोषण, ठीक है। पोषण को भी आप एक बार समझें तो पोषण का तात्पर्य विभिन्न पर्यावरणीय कारकों से है जो हमारे व्यक्तित्व लक्षणों, हमारे बचपन के अनुभवों, बच्चे के परिवेश, सामाजिक संबंधों के बारे में बताते हैं, ठीक है। पोषण किसके बारे में बताते हैं, या आसपास के वातावरण की वजह से एक बालक में कैसे विकास होगा, कैसे वृद्धि होगा, ये पोषण है, ठीक है। पोषण अर्थात आसपास के वातावरण से बच्चे क्या सीखते हैं, उनमें क्या विकास होता है, ये पोषण के अंतर्गत आएगा। और प्रकृति, प्रकृति की यदि हम बात करें दोस्तों, इन दो चीजों को समझें, ठीक है। तो प्रकृति, प्रकृति अर्थात इसमें वंशानुक्रम, ठीक है। तो प्रकृति क्या है, वंशानुक्रम को ही प्रकृति बोलते हैं, इसको बिल्कुल आप याद रखें। और वाता पोषण, देखिए प्रकृति के बाद में पोषण, तो पोषण किसको बोलेंगे, वातावरण, ठीक है, वातावरण को ही पोषण बोलेंगे। इस बात को बिल्कुल याद रखें। प्रकृति अर्थात anuvanshikta और पोषण अर्थात वातावरण। तो पोषण क्या है, पोषण का तात्पर्य उन पर्यावरणीय कारकों से है जो व्यक्तित्व लक्षणों, हमारे बचपन के अनुभव। देखिए पोषण में क्या है, बचपन के अनुभव, अर्थात एक बालक समाज में रहता है, समाज के परिवेश में रहकर अपने हम उम्र साथियों के साथ खेलता है, बड़ों से भी वार्तालाप करता है। ये हो गया बच्चे का अनुभव। बच्चे के परिवेश, वही चीजें अपने दोस्त, सखा संबंधी, आसपास पड़ोस, ये सब चीजें जो कि एक सामाजिक संबंध का निर्माण करते हैं, सामाजिक संबंध के बारे में बताते हैं, यही क्या है आपका पोषण है। ठीक है, तो ये चीजें हुई दोस्तों प्रकृति और पोषण। ये आपका छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती में भी आने वाले बिंदु है। ठीक है, यहां से क्वेश्चन बना हुआ है। इसमें प्रकृति, तो प्रकृति के तात्पर्य क्या है? प्रकृति अगर बोल रहे हैं दोस्तों तो उसको आप समझ जाएंगे बिल्कुल, आनुवंशिकता है, अनुवांशिकता है। ठीक है, अनुवांशिकता की यहाँ बात हो रही है। और पोषण की यदि बात आती है दोस्तों तो पोषण में आपका वातावरण से जुड़ी या बच्चे वातावरण में क्या-क्या करते हैं, क्या-क्या सीखते हैं, ये दोनों चीजें शामिल रहती है। तो इस क्लास में इतना ही, अगले क्लास में हम फिर से सेकेंड टॉपिक के साथ, ठीक है, टॉपिक नंबर टू लेकर चलेंगे। ये हमारा फर्स्ट टॉपिक था। जय हिंद।